नमस्कार, आपके साथ मैं हूं जयप्रकाश शर्मा और आप देख रहे हैं Zee Punjab Haryana Himachal. आपको बता दें कि संकट की घड़ी चल रही है। कोरोना का जो महामारी है वो लगातार बढ़ती जा रही है और कोरोना के मरीजों की संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। लगातार राज्य सरकारें भी, केंद्र सरकार की तरफ से भी नई नई योजनाएं, नए नए प्लान बनाए जा रहे हैं कि इस महामारी से कैसे निपटा जाए। ऐसे में केंद्र का क्या कुछ प्लान है, केंद्र का क्या एक्शन ऑफ प्लान है, इस पर चर्चा करने के लिए आपको बता दें हमारे साथ जुड़े हैं केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर, जो हमारे साथ आपको बता दें कि फरीदाबाद से सांसद भी हैं और वो सामाजिक न्याय राज्य मंत्री भी हैं। कृष्णपाल गुर्जर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ बातचीत करने के लिए। सर, देश में संकट की घड़ी है, कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, पीएम मोदी लगातार लोगों से बातचीत कर रहे हैं, लगातार उनसे संपर्क साधे हुए हैं और राज्य के मुख्यमंत्रियों से भी उनकी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत हुई है।
धन्यवाद।
और क्या लग रहा है सर, आप तो केंद्र का हिस्सा हैं, केंद्र के पार्ट हैं, क्या lockdown बढ़ेगा? क्योंकि सबकी नजरें इसी बात पर टिकी हुई हैं, क्या देश में lockdown बढ़ेगा?
देखिए, जिस तरह से भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने कोरोना के संकट से संबंधित देश और देश के अवाम को बचाने के लिए जो प्रोएक्टिव होकर काम किया है, उसकी आज पूरी दुनिया उसकी तारीफ कर रही है।
जी,
आदरणीय मोदी जी की सरकार ने जिस तरह से कोरोना से बचाव के लिए देश के लोगों से अनुरोध किया lockdown के लिए, पहले एक दिन के लिए सुबह से लेकर शाम तक, रात्रि तक, और फिर एक हफ्ते के लिए, फिर 21 दिन के लिए, देश के लोगों ने उनके अनुरोध को स्वीकार किया। और मैं समझता हूं आजादी के बाद भारत को ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जिस पर भारत के अवाम को पूरा विश्वास है और अवाम उनकी शत प्रतिशत बात का अनुसरण करता है, उनकी बात को मानता है। और यही कारण है कि भारत की आबादी को देखते हुए कोरोना पर जिस तरह का अंकुश लगा है वो पूरी दुनिया में उसकी मिसाल दी जा रही है।
जी
यहां तक भी जो अमेरिकन प्रेस कभी हिंदुस्तान की तारीफ नहीं करती थी, आज अमेरिकन प्रेस, मेरे कई दोस्तों से बात होती है, आज अमेरिका के सारे अखबार आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी की तारीफ में, उनकी सरकार की तारीफ में भरे पड़े हैं। पूरी दुनिया मोदी जी की तारीफ कर रही है।
जी।
जिस तरह से उन्होंने कोरोना संकट को हैंडल किया है, जिस तरह से कोरोना संकट को उन्होंने भारत में फैलने से के रोकने के लिए उपाय किए हैं, प्रयत्न किए हैं, वो बेमिसाल हैं और लगातार उस प्रयास में लगे हुए हैं। हिंदुस्तान का आवाम भी, हिंदुस्तान के डॉक्टर भी, हॉस्पिटल भी, तमाम अधिकारी भी और मेडिकल पेशे से जुड़े हुए तमाम कर्मचारी, चाहे नर्सिंग स्टाफ है, चाहे पैरामेडिकल स्टाफ है, चाहे एनजीओ है, चाहे स्वयंसेवी संस्थान है, चाहे हमारे देश के तमाम अधिकारी हैं, पूरी लगन से कोरोना की इस संकट से जूझने में लगे हुए हैं।
जी। नहीं, कृष्णपाल गुर्जर, आपने सही कहा, आपने सही कहा कि केंद्र की तारीफ हो रही है और हर हर वर्ग हर वर्ग की कोशिश है, डॉक्टरों की बात करें या पुलिसकर्मियों की बात करें, हर संभव मदद कर रहे हैं।
मैं उन सबको बधाई देता हूं और आदरणीय प्रधानमंत्री जी,
लेकिन जो स्थिति है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है, ऐसे में आपको लग रहा है कि lockdown ही एक विकल्प है और lockdown लगेगा?
देखिए, अभी देश में जिस तरह की परिस्थिति है और जिस तरह की राय तमाम प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों से आ रही है, जिस तरह की राय जो स्वास्थ्य से संबंधित विशेषज्ञ हैं उनकी राय आ रही है, जिस तरह से जिला प्रशासन की राय आ रही है, जिस तरह से विभिन्न प्रदेशों के मंत्रियों की राय आ रही है, उससे लगता है कि देश के हित में और देश के लोगों के हित में ये lockdown बढ़ना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इसी में देश और देश के लोगों की सुरक्षा हो सकती है। अभी इसको बढ़ाना चाहिए, क्योंकि इस बीमारी पर काबू पाने के लिए, कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए lockdown ही सबसे सशक्त उपाय है। और सामाजिक दूरी, घर में रहें, घर से बाहर ना निकलें और अगर निकलें तो मास्क लगा के निकलें। दिन में बार बार अपने हाथों को 20 सेकंड तक साबुन से साफ करें।
जी।
अगर छींक और खांसी है आती है तो रुमाल और नैपकिन का प्रयोग करें। प्रयोग करने के बाद ढक्कन वाले डस्टबिन में डालें। अगर ये भी नहीं है तो कोहनी का इस्तेमाल करें। और आपने देखा होगा इस बीमारी के बारे में मैं, मैं एक बात कह सकता हूं, जो डर गया वो बच गया। जो इस बीमारी से डर के घर में रहेगा वो निश्चित तौर पर बचेगा, उसको फायदा होगा, उसके परिवार को फायदा होगा। तो मैं सिर्फ यही अनुरोध करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से कि आज फिर से चौकीदार बनने की घड़ी आ गई है। हमको चौकीदार बनना है अपने देश का, अपने परिवार का, अपने घर का।
जी।
घर के अंदर कोई आ ना सके, घर से बाहर कोई जा ना सके, ऐसी व्यवस्था, ऐसा चौकीदारा घर के हर परिवार के मुखिया को करना है। और इसलिए हम चौकीदार बने, सतर्क रहें, घर के अंदर रहें, स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।
लेकिन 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 कृष्णपाल गुर्जर जी, आपको नहीं लग रहा अभी जो ताजा हालात है, आप तो हरियाणा से आते हैं, फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र है आपका, हरियाणा में भी लगातार मामले बढ़ रहे हैं और फरीदाबाद और गुरुग्राम की खास बात करें तो ये तो ऐसे इलाके जो काफी संवेदनशील माने गए, आपका संसदीय क्षेत्र भी संवेदनशील है।
ये मैं लोगों से अनुरोध करना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से।
और देखिए, एक जिस तरह आपने कहा कि जो डर गया वो बच गया, हालांकि एक डर तो है क्योंकि देखिए हम आ, मैं फरीदाबाद से मैं भी फरीदाबाद से ताल्लुकात रखता हूं, फरीदाबाद में लगातार मामले बढ़ रहे हैं, कई इलाकों को आपने देखा कि सील कर दिया गया है फरीदाबाद के अंदर, तो आपको नहीं लग रहा कि वाकई में स्थिति अभी कंट्रोल में नहीं है, एक डर है, मन में भय है? और जिस तरह विपक्ष सवाल उठाता है कि भाई आपने वक्त रहते तैयारी नहीं की, राहुल गांधी कहते हैं कि हम फरवरी से बोल रहे हैं, अगर ये फरवरी से आप तैयारी करते तो इस तरह के हालात नहीं हो, होते।
देखिए, मैं आज राजनीतिक बात करने का समय नहीं है, ना राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप करने का है, ना किसी की बात का जवाब देने का है। मैं विपक्ष को सिर्फ एक निवेदन करना चाहूंगा, आज ये देश पर संकट का समय है, हम सबको मिलकर इस संकट से लड़ना है। और राहुल जी के बारे में मैं क्या कहूं, वो खुद इस संकट के समय विदेश से होके आए थे, लेकिन फिर भी मैं इन बातों की चर्चा नहीं करना चाहता।
जी।
लेकिन मैं इतना कहना चाहता हूं, आज ये राजनीति करने का समय नहीं है, आज ये देश को और देश के लोगों को बचाने का समय है, उनको सुरक्षित करने का समय है और इसमें सबका सहयोग चाहिए। सब सहयोग दे भी रहे हैं, चाहे किसी की भी राज्य सरकार है, सबका सहयोग मिल भी रहा है। इसलिए कब क्या होना चाहिए था, सारी दुनिया आज तारीफ कर रही है और हमारे लोग, विपक्ष के लोग क्या कह रहे हैं मेरी समझ में नहीं आता। आज ऑस्ट्रेलिया का प्रधानमंत्री हो, अमेरिका का प्रधानमंत्री हो, ब्रिटेन का हो, सिंगापुर का हो, तब कह रहे हैं सब भारत की मोदी जी की तारीफ कर रहे हैं, सब कह रहे हैं प्रोएक्टिव होकर जिस तरह कदम मोदी जी ने उठाए हैं, अगर ये कदम पहले इटली, अमेरिका, ब्राजील, सिंगापुर और दूसरी सरकारें उठा लेती तो शायद वहां इस संकट में कमी आ सकती थी।
जी।
लेकिन मोदी जी, हमारे प्रधानमंत्री जी बहुत दूरदर्शी हैं।
वो आने वाले संकट को पहचान लेते हैं, इसलिए प्रोएक्टिव होकर उन्होंने कदम उठाया। जो कदम दूसरे देशों की सरकारों ने तीसरे और चौथे फेज में उठाया, वो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने पहले और दूसरे फेज में उठाकर इस देश को संकट से बचाने में महत्वपूर्ण योगदान काम किया है।
बिल्कुल सर, आपने आपने सहयोग की बात की। कृष्णपाल गुर्जर जी, आपने कहा कि सब लोग सहयोग कर रहे हैं, वाकई में सहयोग से मैं जिक्र करना चाहूंगा कि सहयोग आप किस तरह का कर रहे हैं, क्योंकि आप हरियाणा से आते हैं, फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र है, आप पर हरियाणा की भी जिम्मेदारी है, साथ ही साथ आपको जिम्मेदारी दी गई है यूपी के कुछ जिलों की मॉनिटरिंग करने के लिए। तो आप कैसे कोरोना से निपटने के लिए क्या कुछ एक्शन और प्लान है आपका, व्यक्तिगत क्या प्लान चल रहा है?
देखिए, प्लान आदरणीय मोदी जी की सरकार ने, हमारे आदरणीय मनोहर लाल जी की सरकार ने पूरा प्लान तैयार किया है।
हम्म।
देश में मोदी जी और प्रदेश में मनोहर लाल जी पूरी तत्परता के साथ, पूरी तेजी के साथ कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं। हर वो कदम उठा रहे हैं, हर वो तैयारी उन्होंने की है जिससे कोरोना वायरस को हरा सके। आज हरियाणा में निश्चित तौर पर केस बढ़े हैं, लेकिन वो केस मरकज के जमाती आने के बाद, उनके हरियाणा में फैलने के बाद बढ़े हैं, अगर आप डिटेल में जाएंगे।
तो आप जमातियों आप आप जमातियों को जिम्मेदार मानते हैं कि जो मरकज के जमाती थे उनकी वजह से ये मामले बढ़े?
लेकिन मैं उन्हें जाता, ये कोरोना वायरस किसी क्षेत्र, भाषा, जाति के मामले नहीं है। देखिए, मैंने देखिए मैं ये कहता हूं उनकी वजह से इन केसों में इजाफा हुआ है, क्योंकि वो जगह जगह फैल गए, उन्होंने सूचनाएं नहीं दी।
हम्म।
वो बहुत लोगों में मस्जिदों से जाके मौलवियों से मिल लिए, मौलवी आगे दूसरे लोगों के संपर्क में आ गए, जिससे पूरे देश में फैलने के बाद जो चीज कंट्रोल में आ रही थी उसमें तेजी आ गई। आज मुझे खुशी के साथ बताना पड़ रहा है, फरीदाबाद, गुड़गांव और पलवल और नूह, इन चार जिलों में केस तेजी से बढ़े थे, लेकिन आज फरीदाबाद में पिछले 48 घंटे से खुशी की बात है, कोई भी एक केस पॉजिटिव नहीं आया है। सारी जितनी रिपोर्ट, कल 32 लोगों की रिपोर्ट आई वो नेगेटिव आई, उससे पहले लोगों की रिपोर्ट आई वो नेगेटिव आई। फरीदाबाद में कुल कोरोना पॉजिटिव 28 लोग थे, पांच के, के आ, को नेगेटिव आ गया, उनकी छुट्टी हो गई। छह लोगों के तेईस रह गए, छह में से फर्स्ट फेज में छह का पहला टेस्ट नेगेटिव आ गया। उम्मीद की जाती है कि वो आ, आज या कल तक उनकी दूसरी रिपोर्ट भी नेगेटिव आ जाएगी, तो और संख्या घट जाएगी। अभी पिछले 48 घंटे से कोई पॉजिटिव केस नहीं आया है। इसी तरह पलवल में भी बहत्तर घंटे में अनेक हमने टेस्ट कराए हैं सैकड़ों की संख्या में, लेकिन उनमें सिर्फ एक पॉजिटिव केस पिछले बहत्तर घंटे में आया है, यानी कि वहां भी कमी आ रही है।
जी।
तो लगातार इन जिलों में पॉजिटिव केसों में कमी आ रही है, क्योंकि सरकार और जिला प्रशासन और हेल्थ डिपार्टमेंट और हमारे सारे चुने हुए नुमाइंदे पूरी ईमानदारी के साथ लोगों की सेवा में जुटे हुए हैं। लोगों को दवाइयां पहुंचाना, घर घर में सर्वे कराना और पूरे फरीदाबाद जिले का, पलवल जिले का पूरा घर घर का सर्वे हो चुका है दो दिन के अंदर, नौ और दस तारीख में।
जी,
ये व्यवस्था हरियाणा की सरकार ने की है।
नहीं, बिल्कुल आप कह रहे हैं कि हरियाणा सरकार ने बेहतर व्यवस्था की, घर घर जाकर लोगों के चेकअप हो रहे हैं।
उसमें कोई जुकाम और बुखार से पीड़ित व्यक्ति है उसको भी ईयर मार्क किया गया है।
लेकिन कृष्णपाल गुर्जर जी, कल हुड्डा जी से बात हुई थी, वो कह रहे हैं कि केंद्र का भी जो स्वास्थ्य का बजट है वो बिल्कुल कम है और राज्य का बजट भी बहुत कम है, जबकि उन्होंने तमाम अपनी उपलब्धियां बनाई कि उनके वक्त में जब उनके उनका शासन था तो हरियाणा में मेडिकल के क्षेत्र में, स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्र में बहुत बेहतर काम हुए, लेकिन मौजूदा सरकार ने उतना स्वास्थ्य क्षेत्रों पर ध्यान नहीं दिया, वरना ये आंकड़े बढ़ते नहीं हरियाणा में।
देखिए हुड्डा साहब क्या कहते हैं, मैं आज यह राजनीति या किसी की बात का जवाब देने के लिए, मुझ पर हर बात का जवाब है, मैं हर बात का जवाब दे सकता हूं, लेकिन ये समय जवाब देने का नहीं है। ये जमे समय लोगों की चिंता करने का है। लोगों को सारी सुविधाएं, उनका इलाज प्रॉपर हो, वो इस संकट से बाहर आए, ये हम सबको चिंता करनी है। और यही चिंता मोदी जी और मनोहर जी की सरकार कर रही है। हुड्डा साहब, अगर मैं कल ही खोलूंगा आपके समय के स्वास्थ्य के और हॉस्पिटलों के बारे में कुछ कहना कहूंगा तो वो आज शोभा नहीं देता। एक बार कोरोना संकट से उभर दीजिए, मैं बताऊंगा आपके समय में स्वास्थ्य की क्या हालात थी, हॉस्पिटल किस किस चीज के लिए तरसता था, हॉस्पिटल में डायलिसिस की मशीनें नहीं थी, हॉस्पिटलों में गरीब आदमी के लिए सस्ते में स्टंट का, हार्ट का ऑपरेशन करने की व्यवस्था नहीं थी,
जी।
हॉस्पिटलों में कोई टेस्ट करने के लिए मशीनें नहीं थी। मैं एक एक सबूत के साथ सारी चीजों का मैं उत्तर देना चाहूंगा, लेकिन आज नहीं। इस संकट से उभरने के बाद आपका स्वास्थ्य का बजट क्या था और मनोहर जी की सरकार का स्वास्थ्य का बजट क्या है, आपके समय में सरकारी हॉस्पिटलों में क्या सुविधाएं थी और मनोहर जी के सरकार के समय सरकारी हॉस्पिटलों में क्या सुविधाएं हैं।
चलिए सर, आपने भी कहा कि ये अब राजनीति करने का वक्त नहीं है और ठीक है, आपकी बात भी सही है कि अब ये राजनीति का वक्त नहीं है क्योंकि ये संकट की घड़ी है।
तो सारे जवाब आपको विद प्रूफ दिए जाएँगे, लेकिन मैं नहीं कहना चाहता। लेकिन आदरणीय मोदी जी ने पंद्रह हजार करोड़ रुपए एक ही कलम से जारी कर दिए।
कृष्णपाल गुर्जर जी, एक सवाल यह है कि हरियाणा की जो ज्यादातर आबादी है, हरियाणा की बात करें या पंजाब की बात करें, ये ज्यादातर जो आबादी है वो खेती बाड़ी पर निर्भर है।
जी जी
किसानों के लिए अब गंभीर संकट खड़ा हो गया, lockdown बढ़ता है तो किसान परेशान होंगे। लेकिन बताया जा रहा है कि अभी मंडियों को तैयार किया जा रहा है, खरीद शुरू हो जाएगी जल्द से जल्द। ऐसे में किसानों के चिंता को आप कैसे दूर करेंगे केंद्रीय राज्य मंत्री होने के नाते? जो आपको सुन रहे हैं, जो किसान घर पर टेलीविजन देख रहे होंगे, वो आपसे उम्मीद करेंगे, कम से कम हरियाणा का किसान तो आपसे क्या उम्मीद करे कि क्या उन्हें कोई दिक्कत तो नहीं होगी?
देखिए देखिए, मैं मैं हरियाणा के किसानों की बात भी और देश के किसानों की बात भी, मैं उनको सिर्फ एक निवेदन करना चाहूंगा, वो निश्चिंत रहें। ये मोदी जी की और मनोहर जी की सरकार है। किसानों का एक एक दाना खरीदा जाएगा और दाने की उचित कीमत उनको दी जाएगी। उनको चिंता करने की समय नहीं है, सिर्फ उनको ऐसे संकट के समय सहयोग करने की जरूरत है। ये मोदी जी और मनोहर जी की सरकार है जिन्होंने किसानों के फसल के खराबे का इतना पैसा किसानों को दिया जितना कभी किसी सरकार ने नहीं दिया। किसानों के खाद की बात हो, किसानों के बीज की बात हो, किसानों की फसल की कीमत बढ़ाने की बात हो, एक एक दाना को खरीदने की बात हो, ये सारे पिछले पांच छह साल में आपने मोदी जी या मनोहर जी की सरकार में देखा है। तो इसलिए हमें किसी की सलाह की जरूरत नहीं है। ये मोदी जी और मनोहर जी की सरकार गांव और गरीब की सरकार है, किसान और मजदूर की सरकार है, किसान और मजदूर की चिंता करने वाली सरकार है, किसान और मजदूर को राहत देने वाली सरकार है।
जी।
तो इसलिए इस सरकार के रहते हुए हरियाणा के किसानों को और देश के किसानों को चिंता करने की बात नहीं है।
जी। चलिए कृष्णपाल गुर्जर जी, आप कह रहे हैं किसान चिंता ना करें, उम्मीद करते हैं जो लोग आपको सुन रहे होंगे वो उम्मीद करेंगे कि कोई दिक्कत नहीं आएगी।
उनकी फसल का एक एक दाना खरीदा जाएगा और फसल की कटाई में और फसल की निकासी में जितने भी कृषि की मशीनें हैं, औजार हैं, वो पहुंचाए जाएंगे।
मैं एक दो छोटे-छोटे आपसे सवाल पूछूंगा कृष्णपाल गुर्जर जी, अभी अगर, क्योंकि अभी अभी lockdown चल रहा है, हालांकि आप केंद्रीय, केंद्रीय राज्य मंत्री, आप पर जिम्मेदारी भी है, कुछ यूपी के जिलों की भी आप मॉनिटरिंग कर रहे हैं, हरियाणा की जिम्मेदारी भी है, ऐसे में वक्त आप पर तो नहीं होगा, लेकिन जो भी वक्त बचता है तो खाली वक्त कैसे बिता रहे हैं आप?
जी देखिए, मैं पहली बार जिन तीस साल के राजनीतिक जीवन में पहली बार ऐसा समय देखने का मौका मिला है, लेकिन इस समय भी मैं जो अपने विभाग का काम है वो कहीं रुक ना जाए उसके बारे में काम करते रहते हैं घर में बैठे हुए ऑनलाइन। दूसरा, ग्राउंड रिपोर्ट लेते रहते हैं और अपने लोकसभा क्षेत्र की और अपने प्रदेश की पूरी ग्राउंड रिपोर्ट लेके अप अपडेट रहना और कहाँ किस तरह की जरूरतें हैं।
हम्म।
कहीं राशन नहीं है तो राशन पहुंचवाना, कहीं दवाई नहीं है तो दवाई पहुंचवाना, कहीं मरीज को दिक्कत आ रही है तो उसको हॉस्पिटल तक पहुंचवाना, किसान को कोई समस्या आ रही है तो उसका समाधान करना, लोगों को कहीं बिजली पानी की समस्या आ रही है तो उसका समाधान करना, ऑनलाइन फोन पे बहुत लोगों की शिकायतें आती हैं, उन शिकायतों का फोन के अधिकारियों से समाधान करवाना, इसी में सारा समय बीत जाता है।
जी। जी।
लेकिन अवेलेबल है लोगों के माध्यम से, लोगों को लगातार रोजाना जागरूक कर रहे हैं कि इस कोरोना की बीमारी से कैसे हमको सुरक्षित रहना है, कौन-कौन से उपाय हमको करने हैं, लोगों को अवेयरनेस करना, अवेयर करना लोगों को, ये काम भी लगातार चल रहा है।
जी। जी। बिल्कुल सही है सर, क्योंकि अभी सहयोग की जरूरत है, जागरूकता की भी जरूरत है और आपने ये बातें रखी हैं और उम्मीद करेंगे आपने किसानों को भी आश्वासन दिया है, आपने बताया कि lockdown की भी जरूरत है, यानी आप संकेत भी दे रहे हैं कि lockdown बढ़ेगा।
तो ये सारे काम लगातार डे टू डे लगातार चल रहे हैं।
आपने अपना कीमती वक्त निकाला इस संकट की घड़ी में से, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। आप Zee Punjab Haryana Himachal से जुड़े और अपनी बात रखी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कृष्णपाल गुर्जर जी।
धन्यवाद आप लोगों का भी, आपने मेरी बात लोगों तक पहुंचाने में अपना योगदान दिया, उसके लिए मैं हृदय से आपका आभारी हूं।
चलिए शुक्रिया सर। तो केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर को आप सुन रहे थे, उन्होंने एक्शन और प्लान बताया। lockdown के वो संकेत दे रहे हैं कि lockdown बढ़ेगा क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है और उसका एक ही उपाय है lockdown. इस बुलेटिन में बस इतना ही, छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।